हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल अन PADHAI पे। दोस्तों staticgk के 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ फिर आपके सामने। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं staticgk के जो प्रत्येक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चुनिंदा 20 प्रश्नों की सीरीज चल रही है। तो दोस्तों चलिए पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों कि रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया था? पहला प्रश्न है दोस्तों, रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया था? चार विकल्प आपके सामने हैं, अबू फजल, बदाऊनी, अब्दुल लतीफ़ या ईश्वरदास। तो दोस्तों आपकी बात करें अबू फजल की, तो अबू फजल ने पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद किया था अनवर सुहेली नाम से। और पंचतंत्र के रचनाकार कौन थे? तो दोस्तों आपको पता ही है, विष्णु शर्मा जी। तो रामायण का यदि बात करें तो रामायण की जो फारसी में अनुवाद किया था किसने किया था? बदायूनी ने। यानी ऑप्शन बी आपका एकदम सही उत्तर माना जाएगा दोस्तों। ऑप्शन बी क्या है? एकदम सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? भारतीय सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? चार विकल्प, लॉर्ड कॉर्नवालिस, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सरदार पटेल या जवाहरलाल नेहरू। तो दोस्तों आपको पता है इस प्रश्न का बहुत ही आसान सा जवाब है कि भारतीय सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस को। लॉर्ड कॉर्नवालिस को दोस्तों पुलिस सेवा का भी जनक कहा जाता है। और लॉर्ड कॉर्नवालिस के कभी कभी पूछ लेता है इनकी समाधि कहाँ है, तो इस, इनकी समाधि है गाजीपुर, उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में। और इन्होंने ही सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की थी। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, फिक्की, फिक्की का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? चार विकल्प आपके सामने हैं दोस्तों, माधवपुरी, यम जगदीश कुमार, अरुण चावला, सुरेश एन पटेल। फिक्की की बात करें दोस्तों तो फिक्की की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुई थी। फिक्की की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। और इसके जो नए महानिदेशक नियुक्त हुए हैं उनका क्या नाम है? अरुण चावला। यानी कि ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? एकदम सही जवाब आपका हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही शानदार प्रश्न और बहुत कॉम्पिटेटिव एग्जाम में खेल जगत से सवाल पूछता है। तो अगला सवाल आप, अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारत के किस पुरुष क्रिकेटर, क्रिकेटर को ICC emerging cricketer of the year 2022 के लिए नामांकित किया गया है? चार विकल्प है दोस्तों आपके सामने, रेणुका सिंह, अर्शदीप सिंह, हार्दिक पांड्या या सूर्य कुमार यादव। यदि हम बात करें दोस्तों आईसीसी की, आईसीसी का स्थापना 1909 ईस्वी में होती है। आईसीसी का स्थापना कब होती है? 1909 ईस्वी में। इसके हेडक्वार्टर की बात कर ली जाए तो पड़ता है दुबई में। और इसके जो मुख्य हैं इस समय कौन है? ग्रेग बर्कले। और यदि बात रेणुका सिंह की करें दोस्तों तो इन्हें फीमेल में, फीमेल में ICC emerging cricket of the year 2022 चुना गया था। यहाँ पे लेकिन मेल का पूछ रहा है, पुरुष क्रिकेटर पूछ रहा है, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अर्शदीप, जो भारतीय टीम के एक बहुत ही अच्छे गेंदबाज हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों कि बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की लंबाई कितनी है? बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की लंबाई कितनी है दोस्तों? चार विकल्प आपके सामने है, दो सौ सत्तानवे किलोमीटर, दो सौ छियानवे किलोमीटर, दो सौ चौरानवे किलोमीटर या दो सौ आठ किलोमीटर। तो दोस्तों आपको पता ही है कि सबसे ज़्यादा नेशनल हाईवे कहाँ है? तो हमारे उत्तर प्रदेश में। सबसे ज़्यादा नेशनल हाईवे कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। कुल टोटल अगर पूछे उत्तर प्रदेश में कितने नेशनल हाईवे हैं तो तेरह हैं। और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की लंबाई दोस्तों है दो सौ छियानवे किलोमीटर, यानी कि आपके बी नंबर क्या हो जाएगा, एकदम सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि मध्य प्रदेश में जैन तीर्थ स्थल द्रोणागिरी किस जिले में स्थित है? मध्य प्रदेश में प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल द्रोणागिरी किस जिले में स्थित है? चार विकल्प, छतरपुर, दतिया, सागर या नर्मदापुरम में। यदि बात हम दतिया की करें दोस्तों तो यहाँ पर पीताम्बरा पीठ है और सागर में जैनालय सबसे बड़ा जो बनाया जा रहा है, जैनालय कहाँ बनाया जा रहा है? सागर में। और द्रोणागिरी दोस्तों तीर्थ स्थल जो जैनों का है कहाँ पर है? छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में है दोस्तों, मध्य प्रदेश के छतरपुर जिला में है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि किस भारतीय शहर में देश का सबसे गहराई पर स्थित मेट्रो स्टेशन बनाया गया है? कोलकाता, पुणे, चेन्नई या इंदौर? कोलकाता की बात करें दोस्तों तो भारत में सबसे पहले मेट्रो रेल कहाँ बनी थी? यहीं कोलकाता में बनी थी, अट्ठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। पहली जो रेलवे मेट्रो बनी थी कहाँ पर बनी थी? कोलकाता में। और यहाँ पे पूछ रहा है दोस्तों सबसे गहराई में, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पुणे। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पुणे, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? एकदम सही। तैंतीस दशमलव तीन मीटर गहराई है इसकी, तैंतीस दशमलव तीन मीटर गहराई में बना हुआ है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि शाहजहां द्वारा निर्मित ताजमहल के मुख्य वास्तुकार कौन थे? दोस्तों सभी लोगों को पता है कि ताजमहल कहाँ स्थित है, उत्तर प्रदेश के आगरा डिस्ट्रिक्ट में। तो इसका जो मुख्य वास्तुकार कौन थे? शाहजहां के बारे में आप जानते, ताजमहल के बारे में आपको पता होगा कि सात बिरा सात अजूबों में इसको भी चुना गया है और इसे यूनेस्को में उन्नीस सौ तिरासी में जोड़ा गया था। और दोस्तों ताजमहल बनने में कुल 22 वर्ष लगे थे और इसका निर्माण किया था शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज़ के याद में उनकी समाधि स्थल वहाँ बनाए थे। और मुमताज़ का वास्तविक नाम पूछ लेता है कभी कभी, तो उनका नाम था अर्जुमंद बानो बेगम। और दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है अहमद लाहौरी, ऑप्शन बी एकदम सही उत्तर माना जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आत्म किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है दोस्तों? मध्य प्रदेश का है या तमिलनाडु का है या हिमाचल प्रदेश का है या बिहार का है? यदि दोस्तों मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में ग्रीडा लोक नृत्य है। मध्य प्रदेश में क्या है? ग्रीडा लोक नृत्य। और दोस्तों यदि हिमाचल की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में एक मिंजर मेला लगता है, बहुत ही फेमस मिंजर मेला। कभी पूछ लेता है कि मिंजर मेला कहाँ लगता है, तो हिमाचल प्रदेश में। और बिहार में दोस्तों जट जाटिन लोक नृत्य बहुत ही फेमस। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु आपका एकदम सही उत्तर माना जाएगा दोस्तों।
चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, मेरी इक्यावन कविताएं निम्न में से किस कवि की कृति है? मेरी इक्यावन कविताएं निम्नलिखित में से किस कवि की कृति है? अटल बिहारी वाजपेयी, निदा फाजली, माखनलाल चतुर्वेदी या भगवान दत्त? तो दोस्तों कौन नहीं जानता है कि मेरी इक्यावन कविताएं किसकी है? अटल बिहारी वाजपेयी जी की है। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? एकदम सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी के बारे में बात करें तो ये तीन बार क्या बने थे हमारे देश के पीएम, प्रधानमंत्री तीन बार बने, तीन बार इन्होंने शपथ ली थी। और इनके समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है? सदैव अटल। इनके समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? सदैव अटल नाम से जाना जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, और इन्हीं से अटल बिहारी बारे बारे में और आपको बता देते हैं। इनकी मृत्यु हुई थी 16 अगस्त 2018 ईस्वी को, और इनका जन्म दोस्तों हुआ था 25 दिसंबर 25 दिसंबर 1924। इसलिए 25 दिसंबर को दोस्तों कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आपको बता देना चाह रहे हैं सुशासन दिवस। 25 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? सुशासन दिवस। अटल बिहारी वाजपेयी की और भी कृतियां हैं दोस्तों, जैसे क्या खोया क्या पाया, और एक है कुछ लेख कुछ भाषण, अनेक कृतियां हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी की। तो आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? एकदम सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारत में चावल का सर्वाधिक उत्पादन कौन से क्षेत्र में होता है? तो इसका उत्तर हमें लग रहा है सभी लोगों को पता होगा। भारत में चावल का सर्वाधिक उत्पादन दोस्तों कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में होता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि केसर की सबसे अधिक मात्रा कहाँ उत्पन्न होती है? केसर की सबसे अधिक मात्रा कहाँ उत्पन्न होती है दोस्तों? पूर्वोत्तर में, पूर्वोत्तर की पहाड़ियों में, या कश्मीर में, केरल में, या गोवा में? तो दोस्तों यदि हम विश्व की बात करें तो स्पेन में सबसे ज़्यादा केसर उपज होती है। स्पेन और ईरान में मिला के कुल 80 प्रतिशत केसर की खेती यहीं पर हो जाती है, दो देशों में, स्पेन और ईरान में। और भारत की बात की जाए तो दोस्तों कश्मीर में, कहाँ पर होती है? कश्मीर में। केरल को दोस्तों मसालों का बगीचा कहते हैं। केरल को किस नाम से जाना जाता है? मसालों के बगीचा नाम से। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही फेमस एक पुस्तक है, the Chipko movement a people history के लेखक कौन है? The Chipko movement a people history के लेखक का क्या नाम है? कुमार विश्वास हैं, चेतन भगत हैं, या शेखर पाठक हैं, या किरण बेदी हैं। किरण बेदी की बात करें दोस्तों तो इनकी पुस्तक है फियरलेस गवर्नेंस। क्या नाम है? फियरलेस गवर्नेंस। किरण बेदी दोस्तों प्रथम महिला आईपीएस भारत की हैं। और जो इस प्रश्न का उत्तर है Shekhar Pathak, option number C एकदम आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगले प्रश्न से पहले एक लाइन, आप लोगों के सामने देखिए, जो मेहनत पर भरोसा करते हैं वह किस्मत की बात कभी नहीं करते दोस्तों। हाँ दोस्तों, यदि आप मेहनत कर रहे हैं तो आपकी सफलता आपको निश्चित मिलेगी और आपको किस्मत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों खूब मन लगा के मेहनत से पढ़िए। यदि वीडियो अच्छा लग रहा हो तो कमेंट करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब करते रहिए, जैसे जिससे कि आपको ऐसे तमाम वीडियो तुरंत आपके पास पहुँचे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में सियोम ब्रिज का उद्घाटन किया है दोस्तों? रक्षा मंत्री ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में सियोम ब्रिज का उद्घाटन किया? मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, महाराष्ट्र या असम में? तो दोस्तों इसका उत्तर क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। और दोस्तों यदि अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर की बात करें तो इस समय कौन है? पेमा खांडू है। और अरुणाचल प्रदेश दोस्तों दो राज्यों से सटा हुआ है, असम और नागालैंड से, असम और नागालैंड। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं दोस्तों? दिलीप तिर्की, समीर बी कामत, सुजय लाल थाउसेन या विश्वजीत राणे। यदि दोस्तों हम समीर जी कामत की बात करें तो ये हैं डीआरडीओ के हेड हैं। किसके हैं दोस्तों? डीआरडीओ के। सुजय लाल थानुसेन सीआरपीएफ के हैं दोस्तों। किसके हैं? सीआरपीएफ के। और दिलीप तिर्की जो हैं हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? एकदम सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, टेनिस के फेड कप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? टेनिस के फेड कप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है दोस्तों? तो टेनिस का अंतर्राष्ट्रीय टेनिस फेडरेशन की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। आपको बता देना चाह रहा हूँ कि इसकी स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी। और इसके हेडक्वार्टर की बात की जाए दोस्तों तो कहाँ पर है? लंदन में। कहाँ पर है? लंदन, इंग्लैंड के लंदन शहर में है दोस्तों। और इसका जो नाम बदलकर किया गया है Billie Jean King Cup. Tennis के फेड कप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Billie Jean King Cup. चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, इंटरनेट इंटरनल स्टोरेज किस प्रकार का स्टोरेज है? इसका एकदम आसान सा उत्तर प्राइमरी का है। किसका है दोस्तों? ये प्राइमरी का स्टोरेज है ये, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह तापमान जिस पर फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड दोनों का मूल्य क्या हो जाता है? समान हो जाता है। तो दोस्तों आप जानते हैं तापमान की इकाई क्या होती है? तापमान की इकाई होती है केल्विन। तापमान की क्या इकाई होती है? केल्विन। चलिए, और इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही उत्तर हो जाएगा माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? माइनस चालीस degree Celsius. Option number B क्या हो जाएगा? एकदम सही उत्तर। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि पैठणी महाराष्ट्र के किसका एक रूप है? पैठणी महाराष्ट्र के किसका एक रूप है? तो दोस्तों ये क्या है पैठणी? महाराष्ट्र की एक बहुत ही महंगी साड़ियों में इसको गिना जाता है। क्या है ये? साड़ी है दोस्तों, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? 25 जनवरी, 25 फरवरी, 25 मार्च या 25 अप्रैल? तो इसका उत्तर आप देंगे दोस्तों कमेंट बॉक्स में करना ना भूलें कि मतदाता दिवस कब मनाया जाता है। दोस्तों यदि वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल को दोस्तों क्या करें, सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि आपको ऐसे तमाम वीडियो आपके पास तुरंत पहुंचे। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।